So hey guys once again welcome back to the new video. उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जी मैं हूं अमन और मैं हरियाणा के एक छोटे से गांव से बिलोंग करता हूं। फिलहाल मैं हूं Malta में और मैं Malta के रिगार्डिंग वीडियो बनाता रहता हूं। और आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Malta की अर्निंग के बारे में कि Malta में आप कितना अर्न कर सकते हो। देखो बेसिक सी चीज़ें लेकर चलूँगा मैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं लेकर चलूँगा इसमें। जो मैंने अब तक एक्सपीरियंस किया है यहाँ पर तीन चार महीनों से, उसके बेस पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। और मोस्टली लोगों का सवाल यही होता है कि जिस कंट्री में हम जा रहे हैं वहाँ जाकर हम कितना कमा सकते हैं, कितना हम सेव कर सकते हैं। और मोस्टली लोग आते भी इसलिए हैं कि यहाँ आकर अच्छी अर्निंग कर सकें। तो Malta की मैं बेसिक चीज़ें लेकर चलता हूँ। Malta को मैंने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। एक होते हैं स्किल वर्कर, एक होते हैं अनस्किल वर्कर। अनस्किल वर्कर में फ्रेशर भी आ गए, जिनके पास कोई स्किल नहीं है वो भी आ गए, जो नॉर्मल से काम करते हैं वो भी आ गए। स्किल वर्कर में वो लोग आते हैं जो लोग एक स्किल लेकर चलते हैं, जैसे कोई इलेक्ट्रीशियन हो गया, कोई प्लम्बर का काम करता हो गया, या फिर कोई ड्राइवर हो गया। ऐसी स्किल्स जो मतलब आपको अच्छे से आती हों, आप उसमें परफेक्ट हो। दो कैटेगरी में मैंने इन चीज़ों को डिवाइड कर दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे अनस्किल वर्कर की। अगर आप एक स्टूडेंट हो और आप Malta में आ रहे हो तो आप अनस्किल्ड हैं और आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप Malta में कितना अर्न कर सकते हो। देखो Malta का एक बेसिक रूल है कि आप ट्वेंटी आवर पर वीक काम कर सकते हो एज अ स्टूडेंट। ये आप लीगल तरीके से कर सकते हो। अगर आप अर्निंग की बात करो, जैसे आप किसी प्रोफेशन में जाते हो, मान लो आपको किसी वेटर की जॉब मिल गई या फिर क्लीनिंग की जॉब मिल गई या फिर और कोई हेल्पर की जॉब मिल गई, जिसमें आपको काम आप पहले सीखोगे, उसके बाद आप उसके प्रोफेशनल लेवल तक जाओगे, तो उसमें आप कितना अर्न कर सकते हो। अगर आप बेसिक से लेकर चलोगे तो महीने में आप 400-500 यूरो तक ही कमा सकते हो, अगर आप एक स्टूडेंट की बात कर रहे हो। बट Malta एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर काम की कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, इतनी नहीं होती मतलब जितनी बाकी कंट्री में होती है, जैसे जर्मन हो गया या फिर कोई और बड़ी कंट्री होगी, जितनी वहाँ रिस्ट्रिक्शन है यहाँ इतनी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। बेसिकली आपके काम पे डिपेंड करेगा कि आप कितना काम करते हो पर डे, ठीक है। अभी जैसे मोस्टली स्टूडेंट यहाँ जो आते हैं, अब देखो 400 यूरो अगर आप कमा रहे हो तो इसमें आपको सेविंग तो कुछ भी नहीं है। तो लोग क्या करते हैं कि जैसे आपके पास काम ज़्यादा हुआ तो आप ज़्यादा काम करो। दूसरा आपके एम्प्लॉयर पर भी डिपेंड करेगा कि आप किस एम्प्लॉयर के अंडर में आते हो और उसके पास कितना काम है। अब मान लो कोई वेटर है, जैसे अभी ऑफ सीजन चल रहा है, सीज़न जब आएगा गर्मियों में, अभी जो काम चल रहा है वो चार घंटे पाँच घंटे होटल का इतना ही काम चल रहा है, इससे ज़्यादा काम नहीं चल रहा। अब जैसे गर्मियाँ आएंगी, टूरिस्ट आना स्टार्ट होंगे, तब यही काम आपको सात घंटे आठ घंटे एज अ स्टूडेंट मिल सकते हैं, क्योंकि काम के ऊपर डिपेंड होता है कि आपके पास कितना काम है। मोस्टली जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर होंगे, मैं नहीं कहता कि कोई 400 यूरो 500 यूरो कमा रहा होगा। इस टाइम अगर आप स्टूडेंट की बात करो तो आप 700 800 या 1000 तक भी मोस्टली स्टूडेंट कमा रहे होंगे आराम से। अगर आप वर्क परमिट पे आते हो तो वर्क परमिट पे आपकी जो सैलरी होती है वो फिक्स होती है, तो उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होते। यहाँ आकर थोड़े बहुत जब आप आपकी आईडी वगैरह बन जाती है, आप काम करना स्टार्ट कर देते हो, आपका एक्सपीरियंस अच्छा खासा हो जाता है, तब आप जब जॉब चेंज करते हो तब आपकी सैलरी इंक्रीज होती है।
सेकंड, जो लोग स्किल वर्कर में आते हैं, स्किल वर्कर में देखो ऐसा सीन है, अगर आपके पास कोई एक स्किल है, चाहे आपको कुछ ना आता हो, आपको टेंथ पास हो, आप आपको इंग्लिश बहुत कम आती है, आपके पास एक स्किल है, आपको इलेक्ट्रिशियन का काम आता है, कोई एक ऐसी स्किल है आपके पास जिसमें आप परफेक्ट हो, तो आप कितना कमा सकते हो। चाहे आप स्टूडेंट हो, चाहे आप फिर वर्क परमिट पे हो, आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हो malta में, क्योंकि malta में स्किल देखी जाती है, ना ही आपकी एजुकेशन देखी जाती है। अगर एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो जैसे मैं कभी किसी जॉब के लिए जाता हूँ, मान लो मेरे पास स्किल है, मैं इलेक्ट्रिशियन का काम जानता हूँ, मेरे पास ये स्किल है और मैं कहीं जॉब के लिए जाता हूँ, वो लोग आपका सीवी वगैरह भी नहीं मांगेंगे आपसे, वो सिर्फ आपका काम देखेंगे। पहले दिन वो आपका काम देखेंगे, अगर उनको आपका काम अच्छा लगा तो आपको बोलेंगे कि आप नेक्स्ट डे आ सकते हो, अदरवाइज वो बोलेंगे कि हम आपको बुलाएंगे। सीवी भी नहीं मांगते, एजुकेशन भी नहीं, कुछ भी नहीं मांगते वो लोग, सिर्फ आपका एक्सपीरियंस जो आपने काम आता है आपको वो देखते हैं। अगर आप उसमें परफेक्ट हो तो आपकी सैलरी बहुत अच्छी होगी यहाँ पे। तो मोस्टली जो स्टूडेंट है malta में वो 700 टू 1000 यूरो तक कमा सकते हैं ईजिली। इसमें आपको कुछ ज़्यादा काम भी नहीं करना है, आपको पाँच छः घंटे या सात घंटे की आपकी जॉब होगी पर डे। उसके बाद आपका जो खर्चा है वो 300 यूरो तक आएगा, मतलब खाना पीना और आपका बिजली बिल और आपका जो रूम रेंट है वो भी मिलाकर शायद तीन सौ, साढ़े तीन सौ, कुछ लोगों का साढ़े तीन सौ भी रहता है। बट अगर आप शेयरिंग में रहते हो, जैसे अभी मैं रह रहा हूँ, तो मेरा जो खर्चा है महीने का वो 200 यूरो पड़ता है मुझे। तो जितना आप शेयरिंग में रहोगे उतने आपका खर्चा कम आएगा। तो बेसिक से अगर मैं आपकी जो बचत की बात करूं, जो आप सेविंग कर सकते हो malta में, वो 500 600 आराम से सेव कर सकते हो। मतलब अगर आप इंडिया के हिसाब से लगाओ तो आप पचास हज़ार रुपये, पचपन हज़ार रुपये, साठ हज़ार रुपये तक सेविंग कर सकते हो malta में एज अ स्टूडेंट भी। लेकिन अगर आप वर्क परमिट पे हैं तो वर्क परमिट पे आप ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ, ये जो नॉर्मल इनकम है malta की ये है ग्यारह सौ से तेरह सौ यूरो तक आप कमा सकते हो। लेकिन वर्क परमिट पे जो स्किल है, अगर आपके पास कोई भी स्किल होगी, जैसे ड्राइवर की स्किल होगी या फिर प्लम्बिंग की, इलेक्ट्रीशियन की, जो भी आपके पास स्किल है उनमें सैलरी बहुत अच्छी है। मोस्टली जो स्किल पर्सन होते हैं उनकी 1500 से 2000 यूरो तक की सैलरी बन जाती है। और malta में काम की बिल्कुल भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। रिस्ट्रिक्शन इसलिए नहीं है क्योंकि माल्टीस लोग हैं वो उतनी सैलरी पर काम नहीं करना चाहते। तो मोस्टली जो काम करते हैं यहाँ पर एशियन या फिर अफ्रीकन काम करते हैं। अफ्रीकन सारे जो कंस्ट्रक्शन फील्ड में हो गए, और जो हमारे एशिया वाले हैं वो सब बेसिक जो अपनी क्लीनिंग, वेटर या फिर दूसरी जो जॉब होती है उनमें काम करते हैं। मोस्टली माल्टीज़ यहाँ पर इतना काम नहीं करते, आप लोगों को ईजिली जॉब मिल जाती है यहाँ पे। और सैलरी भी ठीक है, मतलब अगर आप शुरुआत कर रहे हो, जैसे अभी मैं शुरुआत कर रहा हूँ अपनी, तो सैलरी मेरी अगर साठ सत्तर हज़ार रुपये हो तो एक बेसिक सी सैलरी अगर मुझे इतनी मिलती हो तो मेरे लिए बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि इंडिया में मैं कुछ भी नहीं कमा रहा था, बिल्कुल जीरो था। यहाँ आकर एटलीस्ट मुझे साठ सत्तर हज़ार रुपये मिल रहे हैं मंथली, तो उसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो बेसिक सैलरी अगर आपकी बात करूँ तो seven hundred to one thousand euro आप कमा सकते हो एज अ स्टूडेंट भी। वर्क परमिट पे हो तो आपकी सैलरी इनकम जो होती है वो फिक्स होती है।
जब आपकी आईडी आ जाती है तब आप अपनी जॉब जब चेंज करोगे किसी और कंपनी में तो आपकी सैलरी इंक्रीज हो जाएगी। तो ये Malta की बेसिक अर्निंग है। हाँ, एक और बात मैं आप लोगों को बता दूँ यहाँ पे, Malta में जो स्टूडेंट आते हैं उनको 20 आवर पर वीक अलाउड होता है काम करने के लिए, और जो वर्क परमिट पे आते हैं उनको 40 आवर पर वीक अलाउड होता है काम करने के लिए लीगल तरीके से। इसमें आपका दो दिन ऑफ होता है, सैटरडे और संडे। लेकिन अगर आप सैटरडे और संडे भी काम करते हो तो आपकी सैलरी डेढ़ गुना आपको मिलेगी। फॉर एग्जांपल, अगर आप दिन में 50 यूरो कमाते हो तो सैटरडे वाले दिन आपको 25 यूरो एक्स्ट्रा मिलेंगे, यानी कि डेढ़ गुना, या फिर आपको डबल भी मिल सकता है आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से। अगर आप 50 कमाते हो तो आप 100 कमा सकते हो। सेम जो आपकी 8 घंटे की शिफ्ट होगी वो पूरी 8 घंटे की लगेगी, लेकिन आपको सैलरी मिलेगी 100 यूरो। तो ये डेढ़ गुना और दो गुना का सिस्टम है Malta में। बहुत सारी कंपनियां डेढ़ गुना देती हैं, कुछ कंपनियां दो गुना देती हैं। वो आप जब आप काम करोगे तो आपको पता चल ही जाएगा। तो ये Malta की बेसिक सी बातें थी जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, क्योंकि आप इस कंट्री में आ रहे हो तो आपको ये चीज़ें तो पता होनी ही चाहिए। और इसके साथ मेरी जो Consultancy है student buddy's, अब वो स्टार्ट हो चुकी है। हरियाणा के karnal डिस्ट्रिक्ट में मैंने अपनी जो Consultancy है वो ओपन की है। इसमें मैं आपका स्टूडेंट वीज़ा का प्रोसेस करवा सकता हूँ। अगर आप स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना चाहते हो Malta का तो आप अप्लाई कर सकते हो। बेनिफिट मैं आपको बता दूं कि क्यों मुझसे कराएं, रीज़न मैं आप लोगों को दे देता हूं इस चीज़ का। देखो, किसी भी कॉलेज में आप ट्राई करोगे तो आपको 7500 या फिर 8000 या फिर कम भी हो सकती है, 6000 भी हो सकती है, 6500 यूरो भी हो सकती है फ़ीस आपकी। लेकिन मेरे जो कॉलेज की फ़ीस है वो 7500 यूरो फीस है, जिसमें मैं आप लोगों को एक साल की अकोमोडेशन और एक साल का फूड बिल्कुल फ्री दे रहा हूँ इसमें 7000 यूरो में। इसमें आपकी फ़ीस भी आ गई, आपका एक साल का फूड आ गया, एक साल की अकोमोडेशन आ गई, ये सब इसमें इंक्लूड है। तो आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि Malta में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है वो अकोमोडेशन की आती है, बाकी सब काम तो मिल ही जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप अपना वीज़ा लगवाना चाहते हो तो आप मेरी Consultancy से जाकर बात कर सकते हैं, वहाँ जाकर आप अपनी जो प्रोफाइल है वो डिस्कस कर सकते हो कि आपका वीज़ा लग सकता है या नहीं लग सकता। लेकिन अगर आप कहीं दूर रहते हो, जैसे कोई छत्तीसगढ़ में या कोई केरला में या फिर कोई कहीं दूसरे स्टेट में हो, वो वहाँ तक नहीं पहुँच सकते, तो ऑनलाइन कंसल्ट आप कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरी की पूरी आपको डिटेल दे रखी है, आप वहाँ डायरेक्ट फ़ोन करके अपनी जो प्रोफाइल है वो डिस्कस कर सकते हो और वहाँ से अपना वीज़ा के लिए प्रोसेस करवा सकते हो। तो होप सो आप लोगों को आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।